हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा Reasoning के पांच बेहतरीन प्रश्न जो आपके एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है जो कि आपके एग्जाम में कई बार पूछा भी जा चुका है और पूछा भी जा सकता है। तो अगर ऐसे प्रश्न सॉल्व करना है तो चलिए दोस्तों वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन में क्या दिया, दिए गए प्रश्न में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। देखिए दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह हमारे यहीं पर है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। और ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और ऐसे प्रश्न आपको बहुत ही कम लोग बतलाते होंगे, इसलिए हम इस प्रश्न को लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों क्वेश्चन में क्या दिया है, चार माइनस चार बराबर बारह, ठीक है, छः माइनस छः बराबर तीस, दो माइनस दो बराबर दो, आठ माइनस आठ बराबर क्या होगा, यही हमें सॉल्व करना है। देखिए दोस्तों इसे कैसे सॉल्व करेंगे, हमारा यहाँ पर बारह आ जाएगा। देखिए अगर हम चार में से चार माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, जीरो आएगा ना, जीरो आएगा, ठीक है। और यहाँ पर बारह दिया है तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए क्या कर लेंगे, चार, ठीक है, चार और गुने चार कर लेंगे और माइनस चार कर लेंगे। देखिए अब कितना आ जाएगा, चार चौकू सोलह और चार माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, बारह हो जाएगा। देखिए इसमें क्या किया है, चार और माइनस चार दिया है और चार से इसमें गुणा कर दिया है, ठीक है। चार में इससे गुणा कर दिया तो हमारी संख्या कितनी आ गई, बारह, ठीक है। देखिए इसमें जो संख्या दी है, ठीक है, उसी से इसने गुणा किया है और इसमें भी हम उसी संख्या से गुणा करेंगे जो संख्या दी है। तो चलिए दोस्तों इसे सॉल्व करते हैं। देखिए क्या करेंगे, छः माइनस छः बराबर तीस दिया है, ठीक है। और इसमें भी अगर छः में से छः घटाएंगे तो जीरो आएगा और यहाँ पर लाना कितना है, तीस। तो क्या करेंगे, छः गुने छः माइनस छः यानी कि छः छः छत्तीस और माइनस छः करेंगे कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। देखिए दोस्तों आ गया हमारा तीस, ठीक है। अब उसी प्रकार यहाँ पर क्या दिया है, दो माइनस दो बराबर दो, ठीक है। और इसे कैसे सॉल्व करेंगे, इसी भी उसी टॉपिक से सॉल्व करेंगे। देखिए कैसे दो गुने दो कर लेते हैं और माइनस दो कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, दो दूना के चार, ठीक है, और माइनस दो करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो। देखिए यहाँ पर आ गया दो। अब उसी प्रकार इसे भी सॉल्व कर लेंगे हम, क्या करेंगे देखिए आठ गुने आठ माइनस आठ, देखिए दोस्तों कितना हो जाएगा, आठ गुने आठ करेंगे तो कितना होगा, अट्ठा चौंसठ होगा, ठीक है। और चौंसठ में से हम अगर आठ घटाएंगे तो कितना बचेगा, छप्पन बचेगा। कितना बचेगा, छप्पन। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या भरा जाएगा, छप्पन भरा जाएगा। किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने इसमें क्या किया, ठीक है, देखिए चार माइनस चार बराबर बारह दिया था तो हमने क्या किया, इसमें चार से गुना कर दिया और चार माइनस कर दिया तो हमारी संख्या प्राप्त हो गई, ठीक है। तो हमने ये स्टेप सब में अपनाते गए तो हमारा आंसर आ गया। कितना आया आंसर, क्वेश्चन मार्क के स्थान पर छप्पन आया, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्न बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर।
क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दूसरे के दिए गए विकल्पों में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सा अक्षर आएगा। देखिए दोस्तों, प्रश्न चिन्ह हमारा यहीं पर है, ठीक है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न बहुत ही बेहतरीन प्रश्न है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो चलिए दोस्तों, इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन में क्या दिया है, B E I L P और क्वेश्चन मार्क, इसी को हमें सॉल्व करना है। तो कैसे सॉल्व करेंगे, जब भी ऐसे प्रश्न दिए होंगे तो पहले हम क्या करेंगे, इन अक्षर को इन अक्षर को हम अंक में कन्वर्ट करेंगे, अंक में यानी कि संख्या में। इसे संख्या में कैसे कन्वर्ट करेंगे, देखिए दोस्तों, ए बी सी डी में कितने अक्षर होते हैं, छब्बीस अक्षर होते हैं, ठीक है। उसी प्रकार ए एक नंबर पड़ता है, बी दो नंबर पड़ता है, ठीक है, और सी तीन नंबर पड़ता है, डी चार नंबर पड़ता है, ई पाँच नंबर पड़ता है। ये सब आपको याद करने होंगे, तभी ऐसे प्रश्न आप सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम इसे सॉल्व करते हैं। देखिए बी बी किस नंबर पड़ता है, दो नंबर पड़ता है, ठीक है, और ई पाँच नंबर पड़ता है, और आई नौ नंबर पड़ता है, ठीक है, और एल बारह नंबर पड़ता है, पी सोलह नंबर पड़ता है, और क्वेश्चन मार्क को हमें ज्ञात करना है। तो कैसे ज्ञात करेंगे, अब क्या करेंगे, देखिए इसमें क्या किया है, दो में क्या किया है, दो में प्लस तीन जोड़ दिया है तो पाँच हो गया, ठीक है, और फिर पाँच में प्लस चार जोड़ दिया है तो नौ हो गया है, ठीक है, और नौ में प्लस तीन जोड़ दिया है तो बारह हो गया है, फिर बारह में हमने चार जोड़ दिया है तो सोलह हो गया है। देखिए दोस्तों, इसमें कैसे चल रही है, पहले तीन जोड़ा, फिर चार, फिर तीन, फिर चार, अब कितना जोड़ेगा, तीन, यानी कि सोलह में अगर तीन जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, उन्नीस, कितना हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। और उन्नीस नंबर पे कौन सी संख्या आती है, वो आता है हमारा, कौन सा संख्या आता है, यस, ठीक है, संख्या आने की अक्षर, ठीक है, वो हमारे संख्या हमारे उन्नीस है और उन्नीस नंबर क्या पड़ेगा, यस पड़ेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या भरा जाएगा, यस भरा जाएगा, ठीक है। और किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, हमने क्या किया, पहले पहले इन अक्षर को हमने संख्या में कन्वर्ट किया, उसके बाद इसे सॉल्व किया। तो पहले क्या इसमें तीन जोड़ा, फिर चार, फिर तीन, फिर चार, तो उसके बाद क्या जोड़े, प्लस तीन जोड़े हैं तो उन्नीस हो गया है। उन्नीस किस नंबर पे आता है, यस नंबर पे आता है, ठीक है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा और क्वेश्चन मार्क के स्थान पे यस भरा जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसान समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर तीसरा देखिए दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तीसरे में दिए गए प्रश्न में प्रश्न चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। देखिए दोस्तों, प्रश्न चिन्ह हमारा यहीं पर है, ठीक है, और चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन में क्या दिया, ए बराबर बारह ब्रैकेट में तीन सौ नब्बे ब्रैकेट बंद ब्रैकेट के बाहर आठ, ठीक है, बी बराबर सात ब्रैकेट में एक सौ चौंतीस ब्रैकेट के बाहर पाँच, सी बराबर पाँच ब्रैकेट में क्वेश्चन मार्क और ब्रैकेट के बाहर बारह। इसी को हमें सॉल्व करना है ब्रैकेट के अंदर क्वेश्चन मार्क को, ठीक है। और देखिए कैसे इसे सॉल्व करेंगे। देखिए दोस्तों, ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपके एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है और पूछा भी जा सकता है। ऐसे प्रश्न बहुत ही कम लोग आपको बतलाते होंगे, इसलिए हम इस प्रश्न को लेकर आए हैं। तो चलिए दोस्तों, इसे फटाफट सॉल्व करते हैं। देखिए बारह ब्रैकेट में तीन सौ नब्बे ब्रैकेट के बाहर आठ, ठीक है। देखिए ब्रैकेट के बाहर आने की बारह और आठ का कुछ ऐसा करें कि तीन सौ नब्बे हमारा यहाँ पर आ जाए। देखिए दोस्तों हम क्या बारह और आठ, बारह और आठ को आपस में जोड़ लेंगे, ठीक है, बारह और आठ को आपस में जोड़ लेंगे और इसका वर्ग कर देंगे, और अगर इसका वर्ग कर देंगे कितना आ जाएगा, चार सौ, कितना आ जाएगा, चार सौ आ जाएगा, ठीक है। बीस का वर्ग चार सौ होता है, ठीक है, और माइनस उसमें से कितना दस कर देंगे, माइनस दस कर देंगे तो कितना आ जाएगा, तीन सौ नब्बे, कितना आ जाएगा, तीन सौ नब्बे। देखिए दोस्तों जो प्रोसेस हमने इसमें अपनाया है, ठीक है, वही प्रोसेस सब में अपनाएंगे। हमने क्या किया, बारह और आठ को, ठीक है, इन दोनों को आपस में जोड़ दिया और इसका वर्ग कर दिया तो कितना आ गया, चार सौ, और चार सौ से माइनस हमने दस कर दिया तो हमारा कितना आ गया, तीन सौ नब्बे। देखिए यहाँ पर आ गया तीन सौ नब्बे, बीच वाली संख्या प्राप्त हो गई। अब उसी प्रकार इसे सॉल्व करते हैं बी वाले को। देखिए क्या करेंगे, सात और प्लस पाँच कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, सात पाँच कितना होता है, बारह, बारह का वर्ग करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, और एक सौ चौवालीस में से अगर हम माइनस दस करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ चौंतीस, कितना आ जाएगा, एक सौ चौंतीस। देखिए दोस्तों यहाँ पर एक सौ चौंतीस दिया हुआ है। अब उसी प्रकार हम क्या करेंगे दोस्तों, हम सी वाले को ज्ञात करते हैं। सी वाले को कैसे ज्ञात करेंगे, देखिए क्या दिया है, पाँच प्लस बारह कर लेंगे, पाँच प्लस बारह करेंगे, ठीक है, और इनको आपस में जोड़ लेंगे, इनका वर्ग कर देंगे तो बारह पाँच कितना होता है, सत्रह, सत्रह का वर्ग कितना होता है दोस्तों, दो सौ नवासी, कितना होता है, दो सौ नवासी। और अब इसमें से दस माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ उन्यासी, कितना आ जाएगा, दो सौ उन्यासी। देखिए किस ऑप्शन में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पहले ए वाले में देखिए बारह और आठ को आपस में जोड़ दिया, ठीक है, आपस में जोड़ दिया और इसका वर्ग कर दिया। इसका वर्ग करने के बाद इनमें से दस माइनस कर दिया तो हमारा कितनी संख्या है, तीन सौ नब्बे आ गया, ठीक है। उसी प्रकार हमने क्या किया, देखिए सात और प्लस पाँच कर दिया तो कितना आ गया, बारह, ठीक है, बारह का वर्ग किया तो एक सौ चौवालीस हो गया, एक सौ चौवालीस में से हमने दस माइनस किया तो एक सौ चौंतीस हो गया। उसी प्रकार हमने सी का भी किया, सी यानी कि पाँच और प्लस बारह किया, ठीक है, पाँच प्लस बारह किया तो सत्रह हो गया, सत्रह का वर्ग किया, ठीक है, सत्रह का वर्ग किया तो दो सौ नवासी आया, दो सौ नवासी में से हमने दस माइनस कर दिया तो दस माइनस किए तो कितना आ गया, दो सौ उन्यासी। देखिए किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करूंगा कि ये भी प्रश्न आपको बहुत ही आसानी समझ में आ रहे होंगे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर चार, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर चार में क्या दी गई श्रृंखला में श्रेणी को पूरा कीजिए। देखिए दोस्तों दी गई श्रृंखला में क्या करना है, श्रेणी को पूरा करना, यानी क्वेश्चन मार्क हमारे यहाँ पर दिया है, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए, इनमें से एक ऑप्शन हमें सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। देखिए दोस्तों क्वेश्चन क्या दिया है, सात पाँच पैंतीस पैंतीस एक सौ पचहत्तर और क्वेश्चन मार्क। इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए दोस्तों इसे बहुत ही आसान से सॉल्व करेंगे। देखिए इसमें क्या किया है, कि सात में से क्या किया, दो माइनस किया तो पाँच आ गया है, ठीक है। तो देखिए पाँच में से कितना, इसमें कितना जोड़ दिया, तीस जोड़ दिया है। इस तरह श्रृंखलाएं नहीं चलती हैं। देखिए इसमें क्या करेंगे, एक एक श्रृंखला को छोड़ के हम सॉल्व करेंगे। देखिए सात और पैंतीस, सात में हम क्या करेंगे, पैंतीस आ जाए। देखिए सात में अगर हम पाँच से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, सात पचे पैंतीस, ठीक है। अब पैंतीस में हम पाँच से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ पचहत्तर, ठीक है। आप गुना करके देख लीजिएगा। अब क्या करेंगे, देखिए हमें ये तो सॉल्व हो गया। अब क्वेश्चन मार्क हमें सॉल्व करना है तो ऊपर वाली श्रृंखला से सॉल्व करेंगे। देखिए पाँच और पैंतीस, देखिए पाँच में क्या किया है कि यहाँ पर पैंतीस आ गया है। देखिए इसमें क्या किया, सात से गुणा किया है, सात पचे पैंतीस, ठीक है। इसमें पाँच पाँच से तो इसमें सात सात से, तो पैंतीस में अगर हम सात से गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो सौ पैंतालीस। कितना आ जाएगा, दो सौ पैंतालीस। देखिए दोस्तों किस ऑप्शन में दिया है, ऑप्शन नंबर सी में दिया है, ऑप्शन नंबर सी हमारा सी हो जाएगा। देखिए दोस्तों हमने क्या किया, पर एक एक श्रृंखला छोड़ के सॉल्व की। पहले नीचे वाली सॉल्व किया तो किससे, पाँच से हमने सात में गुना किया तो पैंतीस आ गया, पैंतीस में हमने पाँच से गुना किया तो एक सौ पचहत्तर आ गया, ठीक है। यानी कि ये श्रृंखलाएं सही चल रही थी। उसी प्रकार हमने पाँच में सात से गुना किया तो पैंतीस आ गया और पैंतीस में हमने सात से गुना किया तो दो सौ पैंतालीस आ गया। किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा सही हो जाएगा। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये भी आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर पाँच, देखिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच में क्या दिए गए विकल्पों में प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर कौन सा अंक आएगा। देखिए दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह हमारा यहीं पर, ठीक है, चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन्हीं में से एक ऑप्शन सेलेक्ट करना है। देखिए दोस्तों ये प्रश्न भी बहुत बेहतरीन प्रश्न है, ठीक है, इसे हम बहुत ही ईजिली तरीके से सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकेंड में। देखिए दोस्तों कैसे सॉल्व करेंगे, क्वेश्चन में क्या दिया है, अस्सी चालीस बीस क्वेश्चन मार्क पाँच, ठीक है। तो इसमें क्या करें, देखिए अस्सी में क्या करें कि यहाँ पर चालीस आ जाए और चालीस में क्या करें कि बीस आ जाए और बीस में हम क्या करें क्वेश्चन मार्क के स्थान पर आ जाए और क्वेश्चन मार्क के स्थान पर जो संख्या आएगी वही यहाँ पर मतलब उससे क्या करेंगे यहाँ पर पाँच आ जाए। तो क्या करेंगे, देखिए इसमें क्या करने को आपको लग रहा है कि इसमें हम क्या कर सकते हैं। देखिए अगर हम अस्सी है और चालीस, देखिए अगर अस्सी में हम दो से भाग दे दें, दो से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। अस्सी में हम दो से भाग दे देंगे तो चालीस आ जाएगा और फिर चालीस में हम दो से भाग दे देंगे तो कितना आ जाएगा, बीस आ जाएगा। और फिर हम क्या करेंगे, बीस में दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा। यानी कि क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या भरा जाएगा, दस, ठीक है। और हम दस में दो से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, पाँच। देखिए यहाँ पर पाँच भी आ गया। आने की क्वेश्चन मार्क के स्थान पे क्या भरा जाएगा, दस भरा जाएगा। और किस ऑप्शन में दिया, ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है, तो क्वेश्चन मार्क के स्थान पर दस भरा जाएगा। ऑप्शन नंबर ए में दिया हुआ है तो ऑप्शन नंबर ए हमारा सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि ये पांचों प्रश्न आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से समझ में आ गए होंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। तो आज के लिए बस इतना ही।